नमस्कार दोस्तों, आप लोग का मैं फिर से एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ISRO में ड्राइवर के पद पर vacancy निकाली गई है, जो कि 10th पास वाले अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी 10th पास हैं और ISRO में ड्राइवर पद के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिएगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल Notification को ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब और एक लाइक मुझे ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो दोस्तों चलिए आपको बताते हैं कि ISRO में ड्राइवर के पद पर vacancy निकाली गई है, 10th पास वाले अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों देखिए, अगर आपके पास LMV और HMV यानी लाइट मोटर व्हीकल और heavy motor vehicle driving licence है तो आपका इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों देखिए, अगर आपके पास लाइट व्हीकल है यानी आपके पास LMV driving licence है तो आपके पास 3 साल का अनुभव होना चाहिए। अगर आपके पास HMV है तो आपके पास 5 साल का अनुभव होना चाहिए। तो दोस्तों आप यहां से देख सकते हैं। और दोस्तों आपको बता देते हैं कि जो ISRO में ड्राइवर के पद पर vacancy निकाली गई है, टोटल 18 पद हैं, जो कि LMV में 9 पद है और HMV में 9 पद है। तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि OBC के लिए 2 पद रखी गई है और जनरल के लिए 5 पद है, SC के लिए 1 पद है और ST के लिए भी 1 पद है। उसी तरह HMV में भी 9 पद है। जैसे कि बता दें कि जनरल में 5 पद है, OBC में 2 पद है, SC और ST में 1-1 पद है। EWS category का भी 1 पद शामिल किया गया है। तो दोस्तों आपको बताते हैं कि कितने पद हुए। अब आपको बताते हैं कि जैसा कि आपको बताएं कि 3 साल का अनुभव होना चाहिए LMV वालों के लिए और HMV वालों के 5 साल का अनुभव होना चाहिए। जो डेट स्टार्ट हो रहा है आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि 13 नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा और 27 नवंबर तक ये फॉर्म भरा जाएगा, ये आप देख लीजिए। और आपको बता दें कि जो इसमें आपको पेमेंट मिलने वाला, जो सैलरी आपको दिया जाएगा, आपको बता देते हैं कि 63,200 रुपया, 200 रुपया मैक्सिमम इसमें आपको सैलरी दिया जाएगा। और मिनिमम कम से कम है 19,900 रुपया सैलरी है लेवल 2 के हिसाब से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो लेवल 2 के हिसाब से आपको 19,900 रुपया से लेकर 63,200 रुपया आपकी सैलरी होगी इसमें। और आपको बता देते हैं कि इसमें कौन अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों आपको 18 वर्ष का आपका एज होना चाहिए तो ही आप अप्लाई कर पाएंगे ड्राइवर पद के लिए। और आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए LMV में, HMV में, और आपके पास अनुभव भी होना चाहिए ड्राइवरिंग का। तो दोस्तों मैं जो लिंक है Notification का और Registration का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, आप वहाँ से जाकर इसे अप्लाई कीजिएगा।
और Notification को भी रीड करना होगा तो रीड करिएगा। जैसे कि हम आपको बता ही रहे हैं कि क्या क्या सब मांग रहा है, क्या डेट है, सब इसमें आपको बता ही रहे हैं। अगर आप इस फॉर्म को भरने के लिए इच्छुक हैं तो आप ज़रूर इसे भरिएगा। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूं और आप वहां से जाकर इसे ज़रूर रीड कर लीजिएगा, चेकआउट कर लीजिएगा। Registration का भी लिंक दे दिया हूं और Notification का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, तो ज़रूर जाकर आप इसे चेकआउट कीजिएगा। और हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब मुझे ज़्यादा मोटिवेट करता है। दोस्तों चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।